नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के स्कूलों के समय में बदलाव, अब 9 से 3 बजे तक कक्षाएं होंगी संचालित। Jharkhand में मानसून ने दस्तक दे दी है। बारिश होने के साथ ही तापमान में भी तेजी से गिरावट हो गई है। इसको देखते हुए 1 जुलाई शनिवार से सरकारी स्कूलों की समय सारणी में बदलाव किया गया। कई प्राइवेट स्कूलों ने भी अपनी समय सारणी बदल दी है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के आदर्श दिनचर्या के अनुसार 1 जुलाई से स्कूलों में कक्षाएं सुबह 9 बजे से दोपहर 3 बजे तक संचालित होंगी। बता दें, प्रत्येक कार्य दिवस में सुबह 8:45 पर विद्यालय प्रबंधन द्वारा लंबी घंटी लगाई जाएगी। वहीं प्रातःकालीन प्रार्थना सभा व अन्य गतिविधियां सुबह 9 से लेकर 9:15 तक होगी। इस दौरान न्यूज़ पेपर रीडिंग से लेकर जीके व अन्य समसामयिक गतिविधियों पर चर्चा होगी। इन गतिविधियों से बच्चों को काफ़ी फायदा होगा। धनबाद में दो पक्षों के बीच हिंसक झड़प, चौंतीस गिरफ्तार। धनबाद जिले के कतरास में शुक्रवार को टोटो की बैटरी का चार्जर चोरी होने के बाद छाताबाद केलूडीह खटाल में दो पक्षों के बीच हुई हिंसक झड़प के बाद शनिवार को घटनास्थल पर सन्नाटा पसरा हुआ है। मुख्यालय से आई फोर्स के साथ बाघमारा अनुमंडल पुलिस के जवान तैनात हैं। पुलिसिया की कार्रवाई से दोनों पक्षों के लोग सकते में हैं। शुक्रवार की देर शाम से लेकर देर रात तक दोनों पक्षों से चौंतीस लोगों को गिरफ्तार कर शनिवार को जेल भेज दिया गया। प्रशासन अपने तरफ से कांड अंकित कर लिया है। धारा 144 लागू होने के बाद पूरे इलाके में लोग कम ही नजर आ रहे हैं। बता दें, दोनों पक्षों के लोग पुलिस की गिरफ्तारी से बचने के लिए भागे भागे फिर रहे हैं। दोनों पक्षों में तनाव कायम है। यही कारण है कि फोर्स के साथ अग्निशमन वाहन भी छाताबाद के पास लगी हुई है। बाघमारा एसडीपीओ निशा मुर्मू इलाके की हलचल पर पैनी नजर बनाए हुए हैं। नौकरी से निकाला तो फूंक डाली दस बसें। राजधानी Ranchi के कंटाटोली स्थित खादगड़ा बस स्टैंड में गुरुवार दोपहर बसों में आग लगने के मामले का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। इस मामले में लोअर बाजार थाना पुलिस ने शुक्रवार को दिन में नाबालिग को गिरफ्तार किया है। नाबालिग एक बस में काम करता था और उसकी हरकतों की वजह से उसे काम से हटा दिया गया था। पुलिस के मुताबिक नाबालिग सिरफिरा है और फितूर में उसने बसें में आग लगाने की घटना को अंजाम दिया था। बता दें, घटना में ढाई करोड़ रुपए से अधिक मूल्य की आठ बसें जलकर नष्ट हो गई थी और दो बसों को आग से आंशिक नुकसान पहुंचा था। इस मामले को लेकर बस संचालकों ने बस अड्डा में हला हंगामा भी किया था। पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक सिरफिरे नाबालिग को बिरसा मुंडा अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल में लगे सीसीटीवी फुटेज के आधार पर पकड़ा गया। उसके पास से पुलिस ने स्प्रे और लाइटर भी जब्त किया है।
जेएसएससी ने शिक्षक नियुक्ति के लिए मांगा दिशा निर्देश। राज्य में छब्बीस हजार एक प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति की अधियाचना पर Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने मार्गदर्शन मांगा है। कार्मिक विभाग ने आयोग को छब्बीस हजार एक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए पिछले दिनों अधियाचना भेजी थी। आयोग ने परीक्षा के लिए निर्धारित अंक समेत कुछ बिंदुओं पर दिशा निर्देश मांगा है। साथ ही कक्षा छह से आठ की परीक्षा के वैकल्पिक विषय के निर्धारित अंक को लेकर भी दिशा निर्देश मांगा। आयोग ने पूछा है कि वैकल्पिक विषय की परीक्षा 200 अंक की होगी। परीक्षा में कुल 200 प्रश्न पूछे जाएंगे। सभी प्रश्न एक अंक के होंगे। वहीं वैकल्पिक विषय के लिए निर्धारित विषय में से अभ्यर्थी को तीन विषय की परीक्षा में शामिल होना होगा। ऐसे में 200 अंकों को तीन विषयों में बराबर बराबर कैसे बांटा जाए, इसके बारे में नियमावली में कुछ स्पष्ट नहीं किया गया है। किसानों के लिए विशेष पैकेज की घोषणा, दो सौ छियासठ रुपये में मिलेंगे यूरिया। किसानों के लिए विशेष पैकेज की घोषणा को लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के कृषि मंत्रियों के साथ वर्चुअल मीटिंग की, जहां उन्होंने कहा है कि कीटनाशक के दुष्प्रभाव को कम करने के लिए जैविक खेती को बढ़ावा देना होगा और रासायनिक उर्वरकों के उपयोग को कम करना हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए। वहीं समय पर उर्वरक उपलब्ध कराने के लिए राज्यों ने केंद्र सरकार को धन्यवाद दिया। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति ने तीन लाख अड़सठ हजार छः सौ छिहत्तर करोड़ रुपए की कुल लागत के साथ किसानों के लिए नवीन योजनाओं के एक विशेष पैकेज को मंजूरी दी है। यह पैकेज टिकाऊ कृषि को बढ़ावा देकर किसानों के समग्र कल्याण और उनकी आर्थिक बेहतरी पर केंद्रित है। जमशेदपुर में चिप्स खाते खाते छात्रा की मौत। जमशेदपुर शहर में एक स्कूल की छात्रा ने चिप्स खाने के बाद दम तोड़ दिया। छात्रा ने टिफिन में चिप्स खाया था, जिसके बाद वो बेहोश हो गई। ये घटना Adivasi plus two high school Sitaram Dera की है। नौवीं की छात्रा कृतिका कुमारी चौदह वर्षीय ने शनिवार को स्कूल में चिप्स खाने के बाद बेहोश हो गई थी। बेहोशी के हालात में उसे स्कूल से इलाज के लिए एमजीएम अस्पताल में भर्ती कराया गया था। छात्रा ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। एमजीएम अस्पताल में पहुंचे शिक्षकों ने बताया कि कृतिका शनिवार को क्लास रूम में चिप्स खा रही थी। चिप्स खाते खाते वह बेहोश हो गई थी। इसके बाद छात्रों ने घटना की जानकारी स्कूल के शिक्षकों को दी। शिक्षक उदित नारायण अपने दो शिक्षकों के साथ उसे लेकर एमजीएम अस्पताल पहुंचे थे। यहां पर डॉक्टरों ने छात्रा की जांच की। Jharkhand के वरिष्ठ नागरिकों और छात्र छात्राओं को निःशुल्क बस सेवा। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य सरकार वरिष्ठ नागरिकों के साथ साथ दिव्यांगों और छात्र छात्राओं को शीघ्र ही निःशुल्क बस सेवा उपलब्ध कराएगी। बसों का संचालन मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना के तहत होगा। सीएम ने यह भी कहा है कि राज्य में काम की कमी नहीं है, आप हाथ बढ़ाए, सरकार आपके दरवाजे तक योजनाएं पहुंचाएंगी। वह शुक्रवार को साहेबगंज के बरहेट स्थित भोगनाडीह में होल दिवस पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे।
Ranchi का विशेष आम जिसे देखने दूर दूर से पहुँच रहे लोग। Ranchi में एक विशेष तरह का आम इन दिनों काफ़ी सुर्खियों में है। आम की आकृति बिल्कुल सेब के आकार की है, जिसे देखने के लिए लोग दूर दूर से पहुँच रहे हैं। हालाँकि आम की प्रजाति को लेकर अभी तक पता नहीं चल सका है। बता दें, राजधानी Ranchi के कई इलाकों में आम की बागवानी होती है। बागान में पेड़ पर लगे आम का एक अलग आकर्षण होता है। इसके बीच चर्चा और सुर्खियों में एक खास आम है जो सेब की आकृति वाला है। बरियातू स्थित Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता अंतु तिर्की के आवास स्थित बागान में सेब की आकृति वाला आम इन दिनों लोगों के बीच आकर्षण का केंद्र बना है। यह पेड़ पर लगे खास तरह की आम की एक झलक पाने के लिए सुबह से शाम तक लोगों का आना जाना लगा रहता है। ट्रिपल टेस्ट को लेकर Jharkhand में फिर से गरमाई राजनीति। Jharkhand में ट्रिपल टेस्ट नहीं होने की वजह से निकाय चुनाव नहीं कराए जा रहे हैं। निकाय चुनाव में ओबीसी को आरक्षण देने के लिए सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के अनुसार ट्रिपल टेस्ट होना जरूरी है। ऐसे में 26 जून 2022 को हेमंत सोरेन सरकार की कैबिनेट बैठक में ट्रिपल टेस्ट कराने की जिम्मेदारी राज्य पिछड़ा आयोग को सौंप दी गई। इससे राज्य में फिर एक बार ओबीसी के मुद्दे पर राजनीति गर्म हो गई है। बता दें, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने हेमंत सोरेन कैबिनेट के फैसले को राज्य के ओबीसी समुदाय के साथ छल्ला करार दिया है। दीपक प्रकाश ने कहा है कि जिस Jharkhand स्टेट ओबीसी कमीशन का न अध्यक्ष है और न सदस्य, वैसा कमीशन ट्रिपल टेस्ट कैसे कराएगी। Ranchi जमीन घोटाले में 36 डीड पाए गए फर्जी। राजधानी Ranchi में जमीन घोटाले का स्वरूप और बड़ा होने वाला है। इस घोटाले में अब तक का सबसे बड़ा खुलासा हुआ है। Ranchi में फर्जी कागजात के जरिए सैकड़ों एकड़ जमीन का सौदा किया गया। कोलकाता के रजिस्ट्रार ऑफ इंश्योरेंस की जाँच में यह सामने आया है, जिसके बाद अब इस मामले में नया केस दर्ज करने की तैयारी की जा रही है। बता दें, कोलकाता के रजिस्ट्रार ऑफ इंश्योरेंस ने ईडी के पत्र के आलोक में Ranchi से संबंधित 36 डीड की जांच की थी। जांच के क्रम में सभी 36 डीड फर्जी पाए गए हैं। करंट लगने से पिता पुत्र की मौत। धनबाद जिले के पूर्वी टुंडी प्रखंड अंतर्गत रामपुर पंचायत के डोरवाडीह गांव में दर्दनाक हादसा हो गया है। घटना शनिवार की सुबह लगभग 11 बजे की है, जहां करंट की चपेट में आने से बुजुर्ग बाप बेटे की मौत हो गई। मृतक बुजुर्ग रिटायर्ड चौकीदार था, जबकि दूसरा मृतक कृष्ण रजक उसका महिला बेटा था। घटना के बारे में पूरे गांव में मातम पसरा है। बता दें, मृतक के दूसरे बेटे राजकुमार रजक ने बताया है कि उसके बुजुर्ग पिता रसिक रजक घर के पीछे स्थित कुएं से नहाकर लौटे और लोहे की तार पर अपने भीगे कपड़े सुखाने के लिए गए। जैसे उन्होंने तार पर कपड़ा डाला, वे करंट की चपेट में आ गए। तभी पिता को छटपटाता देख उसका बयालीस वर्षीय महिला बेटा कृष्ण रजक उन्हें बचाने दौड़ा। कृष्णा ने जैसे ही पिता को हाथ लगाया, वह भी करंट की चपेट में आ गया।
बीएड प्रवेश परीक्षा का रिजल्ट जारी होने के बाद छात्र कर रहे काउंसलिंग का इंतजार। राज्य के बीएड कॉलेज में नामांकन के लिए आयोजित प्रवेश परीक्षा का परिणाम जारी होने के 25 दिन बाद भी Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने नामांकन के लिए काउंसलिंग की तिथि नहीं की है। इस वजह से प्रवेश परीक्षा में सफल छात्र नामांकन को लेकर परेशान हैं। अक्सर देखा गया है कि प्रवेश परीक्षा का परिणाम जारी होने के एक से दो सप्ताह के अंदर काउंसलिंग की तिथि घोषित करते हुए एडमिशन की तिथि तय कर दी जाती है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। इस बार प्रवेश परीक्षा में शामिल छात्रों का कहना है कि इस प्रकार की लेट लतीफ़ी से ही सत्र में देरी होती है, जिसका खामियाजा छात्रों को भुगतना पड़ता है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.